नमस्कार, मैं हूं परवेश और आप देख रहे हैं द भारत खबर। लोकसभा चुनाव में दिल्ली की सातों सीटों पर बीजेपी उम्मीदवार ने जीत दर्ज की। नई दिल्ली संसदीय सीट से बांसुरी स्वराज ने जीत हासिल की। बांसुरी ने आप उम्मीदवार somnath bharti को हरा दिया। खास बात यह रही कि बीजेपी ने भले ही यहां जीत हासिल की हो, लेकिन उसका वोट शेयर घट गया। मालवीय नगर विधानसभा से तीन बार के विधायक somnath bharti ने नई दिल्ली सीट से लोकसभा चुनाव लड़ा, लेकिन बीजेपी की बांसुरी स्वराज से हार गए। पहली बार चुनाव लड़ रही बांसुरी ने मालवीय नगर विधानसभा सीट पर भी उन्हें मात दे डाली।
मतगणना के आंकड़े बता रहे हैं कि कुल 10 विधानसभा में से सात पर बांसुरी आगे रही और सोमनाथ केवल तीन पर ही बांसुरी को पिछाड़ पाए, जिसमें एक अरविंद केजरीवाल की विधानसभा सीट, दूसरी दिल्ली कैंट और तीसरी आर के पुरम शामिल है। आंकड़ों के गणित में मालवीय नगर में बांसुरी को तैंतालीस हजार छह सौ तेईस वोट मिले, जबकि somnath bharti को उनतालीस हजार सात सौ वोट मिले और बीजेपी को यहां से तीन हजार नौ सौ तेईस वोटों की लीड मिली। वहीं बीजेपी का गढ़ माने जाने वाले मोती नगर में बांसुरी को सबसे बड़ी बढ़त उन्नीस हजार तीन सौ नवासी वोटों की मिली। यहां बीजेपी को उनसठ हजार छह सौ अड़तालीस वोट मिले तो आम आदमी पार्टी के हिस्से में चालीस हजार दो सौ उनसठ वोट आए। कस्तूरबा नगर से बीजेपी को अठारह हजार दो सौ इक्कीस वोट, ग्रेटर कैलाश से अठारह हजार एक सौ सैंतालीस वोट, राजेंद्र नगर से आठ हजार चार सौ दो वोटों की लीड मिली। इसके अलावा करोलबाग और पटेल नगर की जनता ने भी बीजेपी को आपसे ज्यादा वोट दिए। जहां तक somnath bharti के हिस्से में आई तीन विधानसभा की बढ़त की बात है तो नई दिल्ली विधानसभा सीट से उन्हें उनतीस हजार दो सौ सत्तावन वोट मिले, जबकि बांसुरी को छब्बीस हजार नौ सौ पिचानवे वोट मिले। यहां पर सोमनाथ को दो हजार दो सौ बासठ की बढ़त मिली थी। इसके अलावा आर के पुरम से नौ सौ बारह और दिल्ली कैंट से ग्यारह सौ बयासी वोटों की मामूली बढ़त मिल पाई थी। यह बड़ा सवाल ये उठता है कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच गठबंधन के बाद भी जीत उनके हिस्से में क्यों नहीं आई। पिछले दो लोकसभा चुनाव में भले ही दोनों पार्टियां अलग-अलग लड़ी थीं, लेकिन उनका वोट प्रतिशत मिलाकर दो हज़ार चौदह में अड़तालीस दशमलव सात जीरो रहा था, जबकि बीजेपी के हिस्से में छियालीस दशमलव सात दो प्रतिशत ही था। यहां से बीजेपी को इस बार कुल चौवन दशमलव सात सात प्रतिशत वोट मिले, जो पिछले चुनाव की तुलना में आठ दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत का बड़ा इजाफा रहा। इस साल कांग्रेस और आम आदमी पार्टी का वोट शेयर मिलाकर तैंतालीस दशमलव दो चार प्रतिशत रहा, यानी दोनों मिलकर भी लड़ते तो ग्यारह परसेंट का बड़ा फासला रह जाता। दो हज़ार चौबीस के चुनावी रिजल्ट का गणित कई खुलासे कर रहा है। इस चुनाव में जब दोनों साथ मिलकर लड़े तो भी वोट शेयर चवालीस दशमलव दो तीन परसेंट ही रहा, सिर्फ एक प्रतिशत का ही इजाफा हुआ। इस आंकड़े से इतना कहा जा सकता है कि गठबंधन का असर रहा और दोनों पार्टियों के वोटरों ने वोट भी किए, क्योंकि इस चुनाव में बांसुरी को तिरपन दशमलव चार आठ प्रतिशत वोट मिले, जो पिछले साल से लगभग एक परसेंट कम है।
एक्सपर्ट का कहना है कि गठबंधन के बाद भी दोनों पार्टियां ये माहौल बनाने में असफल रहीं कि उनकी जीत होने जा रही है। वोटरों तक ये संदेश नहीं पहुंचने की वजह से फ्लोटर वोटर फिर बीजेपी के पाले में चले गए और नतीजा बांसुरी अठहत्तर हजार तीन सौ सत्तर वोट से जीत गई। आप देख रहे हैं द भारत खबर। हमारी खबरों के अपडेट्स पाने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। नमस्कार।